आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे बलोची शलवार की कटिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं जावेद और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel Javed tailor master. दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे बलोची शलवार की कटिंग। सबसे पहले हमने छः मीटर का पीस लेना है। इसमें से हमने फ्रंट और बैक, यानी कि इसमें से हमने सिर्फ फ्रंट और बैक लेनी है। उसके बाद जो बाकी का पीस है वो टोटल हमने उसकी शलवार बनानी है, बलोची शलवार। हमारा पीस यानी कि अगर हमारी लंबाई चालीस है तो हम उसके अंदर तीन ऐड करके डबल पीस उतार लेंगे उसका, फ्रंट और बैक का डबल पीस। फ्रंट और बैक के पीस में से हमने शलवार के पल्ले भी निकालने और बाजू भी उसी से, और जो बाकी का पीस बचना है उसमें से हमने शलवार निकालनी। सबसे पहले हमारी शलवार की लंबाई जो थी वो तिरतालीस इंच है, तो हमने जो खुली साइड है उस साइड पे हमने तिरतालीस इंच का निशान लगा लिया। उसके बाद इसका जो पहुंचा है शलवार का वो है जी तेरह इंच, तो हमने इधर चौदह इंच का निशान लगा लिया। तो इसका जो बार पड़ा है वो साढ़े पच्चीस है। तो इसकी जो आसन वाली साइड होनी है ना, आसन वाली साइड, ये यानी कि इस बंद साइड जो आसन वाली, इस साइड से हमने अगर वैसे शलवार दूसरी काटनी हो तो हमने इस साइड से इसका आसन का निशान लगाना है, लेकिन अब हमने इसके अंदर मियानी डालनी है। इसके अंदर हमने इधर तीस का निशान, तीस इंच का निशान लगा लिया है। इसके अंदर तीस इंच की मियानी पड़ेगी अब, यानी कि इसी बार की पच्चीस, साढ़े पच्चीस इंच का इसका बार है, तो इसमें साढ़े पच्चीस इंच की एक मियानी और पड़ेगी। तो हमने इसके आसन के निशान सीधा लगा लेना है। दोस्तों, इसकी ये खुली साइड है जहाँ से मैंने इसकी शलवार की लंबाई रखी है साढ़े तिरतालीस इंच, ये हमारी पहुँचे वाली साइड है। तो जिस साइड से मैं कटाई कर रहा हूँ ये साइड हमारी आसन वाली साइड है, ये हमारी पहुँचे वाली साइड है। ये इसके साथ हमने शलवार के पल्ले अभी डाल दें बारह इंच, तो ये हमारा तीस इंच है, तीस। तो इधर से हमने शलवार की लंबाई रखी हुई है, ये पहुँचे वाली साइड है। इधर शलवार के पल्ले डाल के हमने पहुँचे बनाने। तो जो हमारी ये साइड है ना तीस इंच वाली, ये वाली, तो इधर हमने मियानी डालनी है इसकी।
ये शलवार हम म्यानी के बगैर भी बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए वो काउंटर के ऊपर कटाई मुश्किल होती है। तो ये हमारी एक जो है ना इसके कुंदे हम बोलते हैं, कुंदे हमने कटाई कर ली है एक साइड। अभी हम इसके ऊपर बिछा के दूसरे भी कर लेंगे, फिर इसके साथ हम म्यानियाँ डालेंगे। ये तीस इंच वाली साइड है ये, तो इस पे हम अभी हमने इधर आसन का निशान लगाना है दूसरे कपड़े के ऊपर। ये हम दूसरी इसके कुंदे कटाई कर रहे हैं। दोस्तों याद रखना, जो मेरी साइड पे, जिस साइड पे मैं खड़ा हूँ उस साइड पे जो ये खुली साइड है ना इसकी, जिधर मेरा हाथ है, उस साइड पे मैंने इस सलवार के पल्ले डाल के उसके पोंचे बनाने। दोस्तों वीडियो फुल वॉच करना ताकि आपको इस वीडियो की समझ आए। काफ़ी दोस्त हैं जो वीडियो स्किप कर देते हैं और उसको समझ नहीं आती। ये आपको नज़र आ रहे होंगे इसके जो सलवट पड़ने। अभी मैंने जो तीस इंच रखा था, जो आसन वाली साइड पे मैंने तीन तीस इंच रखा था, वहाँ पे मैंने तीस इंच की म्यानी डालनी इसके अंदर। ये तीस इंच की मैंने म्यानी डालनी इसके अंदर। दोस्तों ये म्यानी के बगैर भी शलवार हम बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए वसी जगह होनी चाहिए, काउंटर के ऊपर मुश्किल हो जाती है थोड़ी सी।
उसका तरीक़ेकार ये होता है कि उसको जब मैं इसकी फ्रंट बैक उतार के उसके बाद जो बाकी का कपड़ा होगा ना, उसको डबल फोल्ड करके तो उसकी उस तरह कटाई होती। अभी मैंने ये तीस इंच जो रखा था, इस तीस इंच, ये तीस इंच उस तीस इंच के साथ मैंने सिलाई करनी है, ये म्यानी डालनी है। तो मैं दूसरी साइड से इसका आसान रखूँगा। ये तीस इंच इस साइड वाला हो गया जो मैंने साथ जोड़ना है। और इस साइड से मैंने आसन का निशान लगाना है इसका। इसका आसन जो अठारह इंच रख रहे हैं। और उसको भी उसी तरह मैं कटाई कर लूँगा, जिस तरह मैंने इसके गुंदे कटाई किए। ये म्यानियाँ डाल रहा हूँ उसके अंदर मैं। ये आसन वाली साइड अठारह मैंने रख ली है, दूसरी मैंने तीस इंच रखी। वो दूसरी जो मैंने तीस इंच रखी थी, उसके साथ इसको मैं सिलाई करूँगा। ये हमारी आसन वाली साइड है, ये वाली। दोस्तों, आपने छः मीटर का पीस लेना है छः मीटर सूट तुम्हारा चार मीटर का होता है तो हमने छः मीटर लेना है। छः मीटर में से हमने फ्रंट बैक जितनी हमारा कमीज़ की लेंथ है, उसको हमने डबल उतार लेना है। और उसका जितना घेरा हो वो घेरा निकाल के उसके बाद जो बाकी का पीस होगा उसके शलवार के पल्ले भी डालने हैं और उसी से बाजू भी निकालने हैं हमने।
और ये जो चार मीटर आगे पीस बच जाएगा तकरीबन, वो पूरा हमने उसके कुंदे डालने हैं हमने। ये मैं जो साइड कटाई कर रहा हूँ, ये दूसरी जो मैंने रखा था तीस इंच, उसके साथ मैंने सिलाई करनी। तो इस तरह इसका घेर बहुत खुला हो जाएगा। दोस्तों इतना बार पड़ा था कपड़े का, उतना ही मैंने रख दिया। ये आपको मैं रख के बता भी देता हूँ जिस तरह मैंने रखना है। ये तीस इंच, उस तीस इंच के साथ मैंने सिलाई करनी है और ये बहुत ज़्यादा खुली शलवार बन जाएगी। ये शलवार, बलोची शलवार कटाई करने का आसान फार्मूला है। इसके अलावा बहुत से फार्मूले हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं दूसरा फार्मूला भी आपको बताऊंगा। ये आसान फार्मूला है हर टेलर भाई के लिए, जो पहली दफ़ा बनाएगा उसको बहुत आसान फार्मूला है। तो अभी इसके अंदर मैंने शलवार के जो पल्ले होते हैं ना वो भी डालने। ये तो अभी मैंने सिर्फ इसके कुंडे डाले हैं। अच्छा, जो मैंने सबसे पहले फ्रंट और बैक का पीस निकाला था इनसे, जो चार मीटर बचा था उससे मैंने सिर्फ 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 कुंदे डाले। तो अभी इसका जो फ्रंट बैक का पीस मैंने उतारा था उसमें से मैं घेरे का जो है ना पीस उतार लूँगा। जितना भी हमारा सूट का घेरा होगा, मैंने अपने सूट के हिसाब से घेरा निकाला है, इसका मैंने बाईस निकाल लिया है। तो आपका जितना भी होगा, बाईस है, पच्चीस है, जितना भी है, आप उससे निकाल लें। तो ये फ्रंट बैक का पीस मैंने उतार लिया है साथ में से। मैं ये रख दूँगा, इसकी मैंने कटाई फ्रंट बैक की नहीं करनी क्योंकि मैं शलवार की कटिंग आपको समझा रहा हूँ। उसके बाद जो पीस बचा था हमारे पास, ये पीस बच गया, इसमें से हमने शलवार के पल्ले निकालने सबसे पहले। जो आगे पीस बचेगा उस उसमें से बाजू निकल आएंगे।
ये फ्रंट बैक मैंने उतारा था तो इसके बाद ये हमने शलवार के पल्ले उतार रहे हैं इसके। जो पीस मैंने उतारा था सबसे पहले उसमें से। बाकी चार मीटर के मैंने ये कुंदे उतार के रखे। ये जो ये ये साइड है, इस साइड पे मैंने अभी इसके अंदर हमारा पंचा था तेरह इंच, तो हमने उस हिसाब से इसके अंदर पल्ले भी डालने। दोस्तों, ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। ये मैं शलवार के पल्ले डाल रहा हूँ तिरतालीस इंच। दोस्तों, जिन मेरे भाइयों को वीडियो अच्छी लगे वो कमेंट्स करके मुझे लाजमी बताएं। दोस्तों, हमारी जो पल्ले हैं ये पंद्रह इंच है, पंद्रह इंच। तो हमारा जो शलवार का पहुंचा है वो तेरह इंच है, तो हमने इनको पंद्रह ही डालना है, क्योंकि अगर इसको कम करेंगे तो शलवार का घेरा कम हो जाएगा। इसके जो पहुंचे वाली साइड है, नीचे वाली साइड, जिस साइड से हमने पहुंचा बनाना है उस साइड से हमने चेंज का निशान लगा लिया, यानी कि बारह इंच, और एक इंच, एक एक इंच उधर से इसके साथ कुंदा मिल जाएगा। तो हमने ये बारह का निशान लगा लिया है, और जो ऊपर वाला, जो इसका नेफे वाले साइड है वो खुली रहेगी, उसको काम नहीं करेंगे आप। तो ये मैंने टुके का निशान लगा लिया है क्योंकि ये नीचे वाली साइड है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे।
ये मैंने साथ रख के आपको दिखा दिया। इस तरह ये जो कुंदे मैंने कटाई किए थे वो मैंने इस तरह करके इसके साथ सिलाई करने। दोस्तों, मैंने जो कुंदे कटाई किए वो आपको इसके साथ रख के दिखाऊंगा किस तरह आपने इसके साथ अटैच करने। दोस्तों, ये फुल बलोची शलवार है, इसका घेर बहुत ज़्यादा है। ये पहुँचे वाली साइड हो गई और बाकी इसका जो।